आपने कर्ड राइस तो बहुत खाई होगी, पर ये कर्ड राइस का ही नया वर्जन है ये आ, पिंक राइस, जो कि कर्ड भी है इसमें और इसको पिंक कैसे बनाया गया आइए देखते हैं। तो कभी-कभी होता यूँ है कि कुछ ऐसे लाइट सा खाने का मन होता है रोज़ के चावल दाल से अलग, तो उस टाइम के लिए ये है झटपट से क्विक तैयार होने वाला। तो इसको बनाया कैसे है आइए देख लेते हैं। बहुत ही आसान, बहुत ही इजी रेसिपी है ये, क्विक बनने वाली, मिनटों में तैयार होने वाली। तो इसके लिए मैंने चावल बॉईल करके रख लिए थे। इस तरह से ठंडे चावल होने चाहिए इसके लिए। तो अब सीज़न आ रहा है गर्मियों में, ये बहुत ही अच्छा लगता है। इसमें मैंने ये घर की ही जमी हुई दही मैंने डाल दी इसमें ताज़ी। दही बहुत मीठी है, खट्टी नहीं है। तो, तो आपके पास अगर खट्टी दही है, बहुत ज़्यादा खट्टी ना हो वो भी चलता है, इसमें थोड़ा खट्टा खट्टा अच्छा लगता है। तो अच्छी तरह से मिक्स कर लें इसमें दही चावल में। और ये beetroot है चुकंदर, तो इसको मैंने ग्रेट करके ले लिया है इस तरह से। इसमें इसे भी मिक्स कर लेते हैं। तो पिंक कलर जो है वो हमारे इस चुकंदर की वजह से ही आया है। तो ये टेस्ट में बहुत ही लाजवाब लगता है। तो दही जो है आपको अगर जितना पसंद है उस हिसाब से डालें। तो मैंने थोड़ी सी दही और डाल दी इसमें इस तरह से। तो ये बहुत ही अच्छा लगता है। कभी भी चावल दाल और इनसे हट के कुछ अलग सा खाने को मन करे तो ये बनाइए और पेट भर के खाइए। तो अभी एक तड़का तैयार करते हैं उसके लिए। तो मैंने ये घी ले लिया है, दो बड़े चम्मच घी, और ये चने की दाल, जीरा और राई, इसको भून लेते हैं। बिल्कुल स्लो फ्लेम पे इसको पिंक करिए। और इसमें ड्राई मैंने ये सूखी हुई लाल मिर्ची डाली, आप हरी मिर्ची भी डाल सकते हैं यहाँ पे, और करी पत्ते। तो इनको खुशबू आने तक धीमी आंच पे इसको भून लें। ये उस चावल में बहुत अच्छा टेस्ट देंगे और दाल की वजह से इतना क्रंचीनेस आता है बीच बीच में, जब खाने में आता है तो बहुत ही टेस्टी लगता है ये। तो अभी अप हमारे कर्ड राइस में ये तड़का जा रहा है ये, और इसको भी मिक्स कर लें और थोड़ी देर के लिए ढक दें इसे। तो ये अभी तो अच्छा लगता है, गर्मियों के लिए ये बहुत ही सही ये ना, नाश्ता कहिए या फिर लंच में इसे खाइए, बहुत ही अच्छा ये बढ़िया रेसिपी है ये। इसे एक बार ट्राई करिएगा। तो आप देख रहे हैं चुकंदर की वजह से बिल्कुल पिंक हो गया। और बाद में ये नमक डालते हैं इसमें अपने टेस्ट के हिसाब से। इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं।
तो फिर तैयार है हमारा ये कर्ड राइस कहिए या पिंक राइस कहिए या beetroot rice कहिए। तो बनाइए, खाइए, खिलाइए, स्वस्थ रहिए और देखते रहिए global Desi Rasoi with Shalini. Channel को लाइक, शेयर, subscribe करना ना भूलिएगा। और subscribe किया है तो बेल आइकन को क्लिक ज़रूर कर दीजिएगा ताकि इस तरह की रेसिपीज़ आपसे हम शेयर करते रहें। तो फिर मिलते हैं आपसे नई रेसिपी के साथ। बाय।